नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल BCS academy पर। और आज के इस वीडियो में हम NEET और आईआईटी से रिलेटेड टॉपिक लेकर आए हैं। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है हुक का नियम। ये जो वीडियो है वो पूर्णतया हुक के नियम पर आधारित है। इस वीडियो में हम देखेंगे कि हुक का नियम होता क्या है, साथ में हम बात करेंगे प्रत्यास्था गुणांक के बारे में कि प्रत्यास्था गुणांक क्या होता है। साथ में हम देखेंगे कि प्रत्यास्था गुणांकों के प्रकार जैसे यंग प्रत्यास्था गुणांक है, आयतन प्रत्यास्था गुणांक है, दृढ़ गुणांक है, इनकी चर्चा हम आज के इस वीडियो में करेंगे। साथ में इन पर आधारित न्यूमेरिकल क्वेश्चन भी आज के इस वीडियो में हम समझने वाले हैं, देखने वाले हैं। इस वीडियो में हम देखेंगे कि जब किसी प्रत्यास्थ वस्तु को बाह्य बल लगाकर खींचा जाता है तो कितना कार्य करना पड़ता है, उस प्रत्यास्थ वस्तु के अंदर कितनी ऊर्जा संचित होती है, वो भी आज के इस वीडियो में समझने वाले हैं, जानने वाले हैं। तो काफी महत्वपूर्ण वीडियो होने वाला है। और विद्यार्थियों, यदि आप हमारे YouTube चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन भी दबा दीजिए ताकि आपको आगे की वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। अब मैं इस वीडियो को स्टार्ट करता हूं। सबसे पहले बात करता हूं कि हुक का नियम होता क्या है। देखिए, हुक का नियम में प्रत्यास्था सीमा में ही अप्लाई होगा। हमने लास्ट वीडियो में प्रत्यास्था सीमा को परिभाषित किया था कि प्रत्यास्था सीमा क्या है कि किसी वस्तु के ऊपर हम बाह्य बल लगाते हैं और बाह्य बल लगाने के पश्चात वस्तु विकृत अवस्था में आ जाती है, और यदि बाह्य बल हटा लेने के पश्चात यदि वस्तु अपनी प्रारंभिक अवस्था में आ जाए तो वस्तु के इस गुण को हम प्रत्यास्थता कहते हैं। तो ये गुण जहां तक लागू होता है वो है प्रत्यास्था सीमा। तो ये गुण जहां तक अप्लाई हो सकता है वो है प्रत्यास्था सीमा, और प्रत्यास्था सीमा में ही हुक का नियम लागू होगा। तो देखिए, हुक का नियम है क्या कि प्रत्यास्था सीमा में किसी वस्तु पर आरोपित प्रतिबल उसमें उत्पन्न विकृति के समानुपाती होता है। एक बार फिर से सुन लीजिए, प्रत्यास्था सीमा में ही अप्लाई होगा, प्रतिबल विकृति के समानुपाती होता है। हुक क्या कहते हैं कि प्रत्यास्था सीमा में प्रतिबल है वो विकृति के समानुपाती होता है। प्रत्यास्थता सीमा में ही लागू होगा। क्या है कि जो प्रतिबल है, प्रतिबल है वो विकृति के समानुपाती होता है। और यहां से प्रोपोर्शनल का साइन जब हटाएंगे तो ये कांस्टेंट यहां पर हम पुट करेंगे और उस कांस्टेंट को हम लिख रहे हैं यहां पर ई से। किससे लिखा जा रहा है? ई से लिखा जा रहा है। ये जो ई है इसको हम प्रत्यास्था गुणांक कहते हैं। ये एक समानुपाती स्थिरांक है और इसको हम कहते हैं प्रत्यास्थता गुणांक।
प्रत्यास्थता गुणांक इसको कहा जाता है। देखिए यहां से आप देखेंगे कि ये जो प्रत्यास्थता गुणांक ई है वो प्रतिबल और विकृति के अनुपात के इक्वल होता है। प्रतिबल और विकृति का जो रेशियो है वो किसके इक्वल होता है? प्रत्यास्थता गुणांक के बराबर होता है। इन दोनों का जो रेशियो है वो प्रत्यास्थता गुणांक के तुल्य होगा। ओके, साथ में अब मैं यहां पर बात करता हूं कि यदि हम प्रत्यास्थता सीमा में प्रतिबल और विकृति के बीच में ग्राफ खींचूं तो वो जो ग्राफ है वो किस प्रकार का प्राप्त होगा। एक तरफ मैं ले लेता हूं प्रतिबल, इस तरफ इस अक्सिस की ओर मैंने क्या ले लिया है, प्रतिबल ले लिया है। इस अक्ष की तरफ मैंने ले लिया है विकृति। तो प्रत्यास्थता सीमा में देखिए मैं ये जो ग्राफ खींच रहा हूं वो हमने कंडीशन अप्लाई कर दी है कि वस्तु पर हम प्रतिबल लगा रहे हैं, बाह्य बल लगा रहे हैं, विरूपक बल लगा रहे हैं, वो प्रत्यास्थता सीमा में ही लगना चाहिए। तो दोनों एक दूसरे के समानुपाती होंगे। दोनों क्या होने वाले हैं? समानुपाती। हम आगे चलकर जो हमारा नेक्स्ट वीडियो होने वाला है उस वीडियो में हम प्रतिबल तथा विकृति के मध्य ग्राफ के बारे में विस्तृत चर्चा करेंगे, कहां तक ये समानुपाती होता है और कहां हुक का नियम अप्लाई नहीं होता, वो भी हम अगले वीडियो में चर्चा करेंगे। तो फिलहाल मैं यहां पर प्रत्यास्थता सीमा के अंदर ही प्रतिबल तथा विकृति के मध्य ग्राफ आपके सामने रख रहा हूं। तो जो ग्राफ है वो इस प्रकार का प्राप्त होने वाला है। ये एंगल यदि मैं थीटा कंसीडर कर लूं तो इस रेखा का जो ढाल है एम, इसे हम टेन थीटा लिख सकते हैं, जो कि किसके इक्वल होगा, प्रतिबल तथा विकृति के अनुपात के बराबर होगा। तो इस रेखा का जो ढाल है वो प्रत्यास्थता गुणांक को बताता है। रेखा का जो ढाल है वो किसको बताएगा, प्रत्यास्थता गुणांक को रिप्रेजेंट करेगा, ई के तुल्य होगा। क्लियर? अब मैं थोड़ा सा और आगे बढ़ता हूं, बात करता हूं यहां पर ये जो ई है इसके मात्रक विमा की यहां पर हम चर्चा कर लेते हैं। तो देखिए ई का मात्रक, ई का मात्रक वही होगा जो प्रतिबल तथा विकृति का मात्रक होगा। तो देखिए प्रतिबल का मात्रक होता है न्यूटन प्रति मीटर स्क्वायर और विकृति मात्रकहीन राशि होती है, तो प्रत्यास्थता गुणांक ई का मात्रक वही होगा जो प्रतिबल का होता है। क्लियर? फिर मैं यहां पर चर्चा करता हूं इसकी विमा की, ई की विमा। तो देखिए M one L one T minus two upon L two, तो फाइनली जो इसकी विमा है वो क्या निकल कर आएगी, M one L minus one T minus two, ये इसकी विमा हो जाएगी। आपको समझ में भी आ जानी चाहिए, कहीं कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। क्लियर?
अब मैं आपको यहां पर बताता हूं कि जो ई है, प्रत्यास्थता गुणांक है, वो किन किन कारकों पर निर्भर करता है। तो देखिए विद्यार्थियों, पदार्थों की जो पदार्थ हम ले रहे हैं, जिसको हम प्रतिबल अप्लाई कर रहे हैं, उसकी प्रकृति पर, विकृत करने के तरीके पर, ताप पर और उसकी विमाओं पर। एक एक करके इन सब बिंदुओं को मैं आपके सामने रख देता हूं। ई की निर्भरता, ई किन कारकों पर निर्भर करता है? जो प्रत्यास्थता गुणांक ई है, ई की निर्भरता किन कारकों पर निर्भर करता है? तो देखिए पहला जो बिंदु है वो क्या है कि जो पदार्थ आप ले रहे हैं विकृत करने के लिए पदार्थ की प्रकृति पर डिपेंड करता है। किस पर निर्भर करेगा? पदार्थ की प्रकृति पर निर्भर करेगा। साथ में विकृत करने के तरीके पर, आप उसको किस तरीके से विकृत कर रहे हैं, पदार्थ को विकृत करने के तरीके पर, विकृत करने के तरीके पर भी डिपेंड करता है। ओके, फिर मैं बात करूं यहां पर ताप पर निर्भर करेगा कि जिस समय आप प्रतिबल लगा रहे हैं उस क्षण पदार्थ का जो ताप है वो कितना है। साथ में पदार्थ की विमाओं पर, पदार्थ की विमाओं पर, विमाओं का यहां पर मतलब है लंबाई पर, क्षेत्रफल पर, आयतन पर, इन पर भी डिपेंड करता है। तो यहां तक समझ में आ जाना चाहिए कि जो ई है वो हालांकि कांस्टेंट है, लेकिन वो कांस्टेंट भी कुल कुछ कारकों पर डिपेंड करता है, टेम्परेचर पर डिपेंड करेगा, पदार्थ की प्रकृति पर, मतलब लोहे के लिए प्रत्यास्थता गुणांक अलग होगा, तांबे के लिए अलग होगा। ओके, इसी प्रकार से विकृत करने के तरीके, आप किस तरीके से पदार्थ को विकृत कर रहे हैं, कि आप इधर बल लगा रहे हैं या इसको ऊपर ये इस तरीके से आप मरोड़ी लगा रहे हैं, अलग-अलग तरीके से हम बल लगा सकते हैं। तो बल लगाने का तरीका, विकृत करने का जो तरीका है, उसके ऊपर भी ई की वैल्यू डिपेंड करती है, निर्भर करता है। मैं यहां पर बात करता हूं प्रत्यास्थता गुणांक के प्रकार। तो देखिए अलग-अलग स्थितियों में प्रत्यास्थता गुणांक है ये भी अलग-अलग प्रकार का हो जाता है। ई के प्रकार तीन प्रकार के होंगे। ई के प्रकार कितने प्रकार का होगा? ई तीन प्रकार का होगा। कौन-कौन से प्रकार हैं वो देखिए। पहला जो प्रकार है वो है यंग प्रत्यास्थता गुणांक। यंग प्रत्यास्था गुणांक, यंग प्रत्यास्था गुणांक को हम यंग मॉड्यूलस कहते हैं, इसको वाई से रिप्रेजेंट करेंगे। दूसरा जो प्रकार है वो है आयतन प्रत्यास्था गुणांक।
आयतन प्रत्यास्थता गुणांक। विद्यार्थियों, एनसीईआरटी की जो पाठ्यपुस्तक है इसमें इसको बी से लिखा गया है और अन्य जो बुक्स है उसमें कई जगह पर इसको बीटा से तो कई जगह से के से, पर हम एनसीईआरटी जो स्टैंडर्ड बुक है उसके अकॉर्डिंग इसको बी से लिखते हैं। हमने भी यहाँ पर बी से पुट किया है। फिर आगे बढ़ते हैं। तीसरा जो प्रत्यास्थता गुणांक है वो है दृढ़ता गुणांक। इसे हम अपरूपण गुणांक भी कहते हैं। इसका दूसरा नाम क्या है? अपरूपण गुणांक, और इसको नीटा से लिखा जाता है। किससे पुट करते हैं? नीटा से पुट करते हैं। ओके, अब हम एक एक करके इन सब का अध्ययन करेंगे। सबसे पहले मैं बात करूंगा यंग प्रत्यास्थता गुणांक की कि यंग प्रत्यास्थता गुणांक है क्या। वैसे मैं आपको बता दूं कि जो प्रत्यास्थता गुणांक है वो प्रतिबल तथा विकृति का अनुपात ही होता है। तो यहां पर ये सब हैं, चाहे यंग प्रत्यास्थता गुणांक हो, आयतन प्रत्यास्थता गुणांक हो या दृढ़ता गुणांक हो, ये सब प्रतिबल और विकृति के अनुपात के इक्वल ही होता है। लेकिन ये अलग-अलग स्थितियों में है, अलग-अलग सिचुएशन में है कि प्रतिबल आप भिन्न-भिन्न टाइप का लगा रहे हैं तो यहां पर प्रत्यास्थता गुणांक भी अलग-अलग होंगे। क्लियर? चले मैं एक बार इन सबको यहां से हटा देता हूं, फिर मैं यहां पर बात करूंगा यंग प्रत्यास्थता गुणांक की। हुक के नियम में हमने एक कांस्टेंट प्राप्त कर लिया है प्रत्यास्थता गुणांक, और इसमें हम सबसे पहले देखेंगे यंग प्रत्यास्थता गुणांक। पहला जो हमारा पार्ट है वो है यंग प्रत्यास्थता, यंग प्रत्यास्थता गुणांक। और यंग प्रत्यास्थता गुणांक को हम किससे पुट कर रहे हैं? वाई से लिख रहे हैं। किससे लिखा जा रहा है? वाई से लिखा जा रहा है। देखिए इसे समझ लीजिए, यंग प्रत्यास्थता गुणांक क्या होता है कि प्रत्यास्थता सीमा में ही होगा। प्रत्यास्थता सीमा में हमारे पास में जो वस्तु है उस पर लगाए गए अभिलंब प्रतिबल तथा उसमें उत्पन्न जो अनुदैर्ध्य विकृति है, इन दोनों के अनुपात को हम यंग प्रत्यास्थता गुणांक कहते हैं। वाई से रिप्रेजेंट करेंगे। ओके, तो है क्या यंग प्रत्यास्थता गुणांक भी किसमें लागू होगा? प्रत्यास्थता सीमा में ही लागू होगा। तो देखिए डेफिनेशन समझेंगे। प्रत्यास्थता सीमा में ध्यान दीजिए, y equal to अभिलंब प्रतिबल, अभिलंब प्रतिबल तथा अनुदैर्ध्य विकृति का अनुपात, अनुदैर्ध्य विकृति का जो अनुपात है इसी को ही हम क्या कहते हैं, यंग प्रत्यास्थता गुणांक। देखिए अभिलंब प्रतिबल होता है एफ अपॉन में ए और अनुदैर्ध्य विकृति होती है डेल्टा एल अपॉन में एल, डेल्टा एल अपॉन में एल। तो हम y बराबर क्या पुट कर सकते हैं, y का फॉर्मूला हमारे पास में ये आ गया एफ इंटू एल बट्टे में ए इंटू डेल्टा एल। ये वाला फॉर्मूला आपको ध्यान में रखना है, दिमाग में फिट करके रखना है। ओके, अब मैं थोड़ा सा और आगे बढ़ता हूं। मैं यहां पर बात करता हूं कि जैसे ये हमारे पास में एक दृढ़ आधार है और इस दृढ़ आधार से ये कोई तार है, वस्तु है जिसकी प्रारंभिक जो लंबाई है वो एल है, इस पर हम बाह्य बल लगा रहे हैं। ये अभिलंब प्रतिबल, ये वाला जो क्षेत्रफल है, इस वाले भाग का जो क्षेत्रफल है वो है ए। ए क्या है, इसका क्षेत्रफल है। ओके, और ये बाह्य बल है, एफ क्या है, बाह्य बल। और जब इस पर बल लगाया जाता है तो इसकी लंबाई में क्या हो जाती है, वृद्धि हो जाती है। ये यहां से लेकर यहां तक जो लंबाई में वृद्धि हुई है वह है डेल्टा एल। कितनी लंबाई में वृद्धि हुई है, डेल्टा एल की वृद्धि हुई है। तो इस वायर में उत्पन्न जो विकृति है वो डेल्टा एल अपॉन एल है। और, अ, जो प्रत्यानयन विकृति तो है डेल्टा एल अपॉन में एल और प्रतिबल है एफ अपॉन में ए। क्लियर। अब कई बार ऐसा हो जाता है कि यहां से हम जो बाह्य बल है वो यहां पर एक पिंड लटका देते हैं। क्या लटका देते हैं, एक पिंड हमने यहां पर लटका दिया एम द्रव्यमान का। कितने द्रव्यमान का पिंड लटका दिया, एम द्रव्यमान का यहां पर पिंड लटकाया। उसकी वजह से इसकी लंबाई में डेल्टा एल की वृद्धि होती है। तो देखिए एम द्रव्यमान का पिंड लटकाया तो इस पिंड के द्वारा नीचे की ओर एम जी बल लगेगा। कितना बल लगेगा, एम जी। जो बल नीचे की ओर काम कर रहा है वो एम जी है। Then यहां पर क्या आ जाएगा हमारे पास में, एफ की जगह हम पुट कर देंगे एम जी। एफ की जगह हम क्या पुट कर देंगे, एम जी पुट कर देंगे। फिर देखिए ध्यान देंगे, यदि ये वायर है वो बेलनाकार वायर है, इस चौक की भांति है, तो चौक के इस भाग का जो अनुप्रस्थ काट क्षेत्रफल होता है वो होता है पाई आर स्क्वायर. तो ये, ये जो ए आप देख रहे हैं ये ए हो जाएगा यहां पर पाई आर स्क्वायर. Then यहां पर ये जो फॉर्मूला है वो क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा।
ये हमें मिल जाएगा यंग प्रत्यास्थता गुणांक एम जी एल अपॉन में pi r square into delta L, क्योंकि अनुप्रस्थ काट क्षेत्रफल क्या होगा, पाई आर स्क्वायर हो जाएगा। क्लियर? देखिए कई बार ऐसा भी हो जाता है कि ये जो वस्तु है, तार है, वो स्वयं के द्रव्यमान की वजह से भी इसकी लंबाई में ग्रोथ हो सकती है। स्वयं के द्रव्यमान के कारण से इसकी लंबाई में वृद्धि होती है। तब यंग प्रत्यास्थता गुणांक क्या हो जाएगा उस स्थिति में, उसको हम किससे पुट कर सकते हैं वो देख लीजिए। मैं एक बार इन सबको मिटा देता हूं यहां से, कि जैसे हम यहां पर कंसीडर कर लें कि हमारे पास में ये जो वायर है, ये जो आप वायर देख रहे हैं, इसका द्रव्यमान कितना है, एम, और इसका जो द्रव्यमान केंद्र है वो यहां पर मौजूद है, गुरुत्व केंद्र इस जगह पर मौजूद है, इसको मैं जी से लिख देता हूं, ठीक है। अब इसके ऊपर नीचे की ओर बल काम करेगा एम जी, कितना बल काम कर रहा है। अब ये जो एल एम जी है वो केवल ये वाली डिस्टेंस है वो एल बाई टू रह जाएगी, ये वाली जो डिस्टेंस है ये भी एल बाई टू रह जाएगी। तो ये केवल और केवल देखो यहां पर ये बल काम करेगा तो ये डिस्टेंस यहां पर हम कितनी यूज में लेंगे, एल बाई टू का प्रयोग करेंगे। और इस स्थिति में जब स्वयं के भार के कारण, किसकी वजह से, स्वयं के भार के कारण, भार के कारण, तो स्वयं के भार के कारण है तो देखिए बल तो हो जाएगा एम जी एल बट्टे में पाई आर स्क्वायर, और यहां पर ये देखिए जो डेल्टा एल है ये तो डेल्टा एल ही है, ये जो एल है ना इसके स्थान पर एल बाई टू आ जाएगा। एल के स्थान पर क्या आ जाएगा, केवल फर्क यही पड़ेगा क्योंकि स्वयं के भार के कारण जो लेंथ है वो आधी ही सम्मिलित की जाएगी। क्यों की जाएगी वो देख लीजिए, क्योंकि इसका जो द्रव्यमान के अंदर है या ये समरूप है तो इसका गुरुत्व के अंदर द्रव्यमान के अंदर एक ही जगह पर है, वो इसके बीचों बीच मौजूद होगा और ये जो इसकी लंबाई में वृद्धि करेगा वो शेष जो ऊपर वाली आधी लंबाई है उसमें इसकी वृद्धि होने वाली है। क्लियर? फिर देखें, इसको आप ऐसे भी लिख सकते हैं, दो को नीचे लिख दीजिए एम जी एल बट्टे में pi r square into delta L, ये दो यहां आ गया। मैं आपके सामने एक और स्थिति आपके सामने रख रहा हूं, देखिए चले मैं एक बार इन सबको यहां से मिटा देता हूं, फिर मैं बात करूंगा।
तार का बल नियतांक, तार के बल नियतांक को कैसे पुट करते हैं, किससे लिखा जाता है, कैसे लिखा जाता है। देखिए ये जो बल नियतांक है के, वो होता है बल बट्टे में लंबाई में वृद्धि, लंबाई में वृद्धि, और लंबाई में वृद्धि को यहां पर हम किससे पुट कर रहे हैं, एल से पुट कर रहे हैं। देखो कई बार इसमें ये वाला जो पार्ट है इसमें ऐसे भी पूछ लेते हैं कि भाई लंबाई में वृद्धि कितनी हुई, तो डेल्टा एल फाइंड आउट करवा सकते हैं, या लंबाई में वृद्धि को कई जगह पर हम एल से भी पुट कर सकते हैं, तो वो भी हम निकाल सकते हैं। तो देखिए अलग-अलग तरीके हैं ये, ये सब कुछ क्या है, अलग-अलग तरीके। तो यहां तक ये आपको आ गया समझ में, मैं इसी पार्ट में ही आपको बता रहा हूं, जैसे लंबाई में वृद्धि आपको पूछें, क्या पूछें, लंबाई में वृद्धि, तब आप इसे को क्या लिख सकते हैं। जैसे मैं इस पाई आर स्क्वायर को क्या लिख दूं, ए ही रहने दूं, तो लंबाई में वृद्धि है वो डेल्टा एल बराबर क्या आ जाएगी, एम जी एल बट्टे में डेल्टा एल में यहां ले आया ए वाई आ गया इधर ए वाई। अब देखो ध्यान देना, मैं यहां से एल से ऊपर नीचे गुणा कर दूं तो, और तो ए इंटू एल है वो इस तार का क्या आ जाएगा, आयतन आ जाएगा, तार का क्या आ जाएगा, आयतन। और द्रव्यमान बट्टे में आयतन की जगह हम क्या लिख सकते हैं, घनत्व लिख सकते हैं। तो ये वाला फॉर्मूला भी इसकी जगह हम यूज में ले सकते हैं। ये जो डी है वो इसका घनत्व है, डेंसिटी है। ओके, अब मैं इसको मिटा देता हूं यहां से। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं किसी तार का बल नियतांक कैसे ज्ञात करेंगे। तो देखिए ये नियम भी हुक ने ही दिया था कि हम किसी वस्तु के ऊपर बाह्य बल लगा रहे हैं, उसकी लंबाई में जो वृद्धि है वो यदि एल होती है तब जो बल नियतांक है, एक तरीके से जो बाह्य बल होता है वो लंबाई में वृद्धि की समानुपाती होता है। एफ है वो किसके समानुपाती होता है, इस एल के समानुपाती होता है। कई जगह पर इसको अक्ष से पुट कर देते हैं, एल से पुट कर देते हैं, डेल्टा एल से पुट कर देते हैं। ये तो है बाह्य बल, तार पर लगाया गया बाह्य बल, एल है उसकी लंबाई में वृद्धि और के है उसका बल नियतांक। ओके, तो बल नियतांक को हम के बराबर एफ अपॉन में एल से पुट कर सकते हैं। यहां तक आ गया समझ में। अब मैं बात करता हूं, हम एक और राशि जानते हैं एफ अपॉन में एल, यंग प्रत्यास्थता गुणांक से मैं आपको पुट कर देता हूं। यहां पर यंग प्रत्यास्थता गुणांक वाई बराबर हम क्या जानते हैं, एफ अपॉन में ए एल बट्टे में, ये जो अब की बार लंबाई में वृद्धि है उसको मैं एल से पुट कर रहा हूं विद्यार्थियों, किससे लिख रहे हैं? एल से ही लिख रहे हैं। तो यहां से एफ अपॉन में मुझे किसकी वैल्यू चाहिए, यहां से एल, सॉरी एफ अपॉन में एल की चाहिए। तो एफ बट्टे में एल बराबर क्या आ जाएगा, ए इधर गुणा हो जाएगा तो वाई ए बट्टे में एल। तो इक्वेशन नंबर एक और इक्वेशन नंबर दो दोनों को क्या कर दें, हमें बराबर पुट कर दें, दोनों को इक्वल पुट कर दो। तो के बराबर क्या आ गया, वाई ए बट्टे में एल आ गया, वाई ए बट्टे में एल। ये आ गया बल नियतांक। ये क्या आ गया है, बल नियतांक हमें मिल चुका है, बल नियतांक प्राप्त हो चुका है। यहां तक आपको समझ में आ जाना चाहिए, क्लियर हो जाना चाहिए। अब मैं यहां पर बात करूंगा कि जब हम किसी तार को खींचते हैं तो खींचने में कितना कार्य किया जाता है, उसमें कितनी प्रत्यास्थ ऊर्जा संचित होती, इसकी चर्चा करता हूं। देखिए विद्यार्थियों, अब हमारा जो टॉपिक है वो है तार या स्प्रिंग को खींचने में किया गया कार्य। हम एक तार लेंगे और उस पर बाह्य बल लगाकर उसकी लंबाई में वृद्धि करेंगे, तो हमें कितना कार्य करना पड़ेगा वो हम यहाँ पर ज्ञात करने वाले हैं। विद्यार्थियों, हम आपको बता दें, तार को खींचकर उसकी जब लंबाई में वृद्धि करेंगे तो हमें प्रत्यानयन बल के विरुद्ध कार्य करना पड़ेगा। वह कार्य ही उस तार या स्प्रिंग के अंदर स्थितिज ऊर्जा के रूप में संचित हो जाता है, जिसे हम प्रत्यास्थ स्थितिज ऊर्जा भी कहते हैं। जिसे क्या कहा जाता है, प्रत्यास्थ स्थितिज ऊर्जा। तो यदि कार्य आ गया तो उस कार्य को हम प्रत्यास्थ स्थितिज ऊर्जा के इक्वल पुट कर देंगे। तो देखिए क्या हो जाएगा। देखिए समझें कि हमारे पास में जो वायर है उस वायर का यंग प्रत्यास्थता गुणांक है वाई। Then young प्रत्यास्थता गुणांक को हम क्या लिख सकते हैं या उस पर लगने वाले बल को क्या लिखा जा सकता है, वाई बराबर होता है यंग प्रत्यास्थता गुणांक बराबर होता है प्रतिबल बट्टे में विकृति। समझें आप इसको, जैसे जो वायर हमने लिया उसका अनुप्रस्थ काट क्षेत्रफल ए और उसकी लंबाई में जो वृद्धि है वो कितनी है, अक्स है। लंबाई में वृद्धि कितनी ली है हमने, अक्स ली है। Then यहां से हम क्या पुट कर सकते हैं, एफ बराबर क्या लिखा जा सकता है, एल ऊपर चला जाएगा, ए नीचे आ जाएगा। मुझे क्या चाहिए, एफ चाहिए, तो क्या आ जाएगा, एफ बराबर, एफ बराबर आ जाएगा वाई वाई ए अक्स, और ये जब एल इधर आएगा तो वो इधर बट्टे में चला जाएगा। ये एफ की वैल्यू आ गई है। किसकी वैल्यू आ गई है, एफ की वैल्यू। अब मैं यहां पर बात करता हूं कि तार में, तार की डीएक्स लंबाई में वृद्धि करने के लिए किया गया कार्य, करने के लिए किया गया कार्य, किया गया कार्य। तो देखिए छोटी सी लंबाई में वृद्धि करेंगे तो किया गया कार्य भी क्या होगा, छोटा सा होगा। डी डब्ल्यू बराबर एफ डी एक्स, इसको हम पुट कर देंगे। Then यहां पर इसको हम क्या लिख दें, एफ की जो वैल्यू है वो है वाई ए एक्स अपॉन में एल, ये वाली वैल्यू है। अब देखिए एल लंबाई में वृद्धि करने के लिए, एल लंबाई में वृद्धि के लिए यदि लंबाई में वृद्धि कितनी हो, एल हो, then यहां पर इसको हम क्या पुट कर देंगे, इंटीग्रेट कर दीजिए। इंटीग्रेशन करेंगे जीरो से एल, लंबाई में कितनी वृद्धि कर रहे हैं, एल तक वृद्धि कर रहे हैं, तो जीरो से एल वाई ए एक्स अपॉन में एल इंटू डी एक्स। तो यहां से ये आ गया डब्ल्यू, ये क्या आ गया है, डब्ल्यू आ गया है। तो देखिए जो कांस्टेंट है उसको आप इंटीग्रेशन से बाहर पुट कर दीजिए, तो वाई ए अपॉन में एल, अंदर है गया एक्स, एक्स का इंटीग्रेशन क्या हो जाएगा, एक्स स्क्वायर बट्टे में दो और लिमिट जीरो से एल तक, तो वाई ए अपॉन में दो एल और ये आ गया एल स्क्वायर माइनस जीरो, तो ये एल स्क्वायर रह गया। तो वाई ए एल स्क्वायर बट्टे में टू एल, ये आ गया हमारे पास में। और यह किया गया कार्य है वही निकाय में स्थितिज ऊर्जा के रूप में संचित हो जाता है। तो स्थितिज ऊर्जा को हम प्रत्यास्थ स्थितिज ऊर्जा कहेंगे। इस स्थितिज ऊर्जा को क्या कहा जाता है, प्रत्यास्थ स्थितिज ऊर्जा। इसे ही हम क्या कहते हैं, प्रत्यास्थ स्थितिज ऊर्जा कहते हैं। Then हमें क्या प्राप्त हो गया, U बराबर एक बट्टा दो, यह आ चुका फॉर्मूला, एक बट्टा दो वाई ए एल स्क्वायर बट्टे में L, Y A L square upon L आ गया। देखिए वाई ए एल ये जो है ना, इसको हम एफ पुट कर सकते हैं, तो एफ इंटू एल आ जाएगा, एक बट्टा दो एफ इंटू एल। इसको हम ऐसे भी पुट कर सकते हैं क्योंकि वाई ए एल अपॉन में कैपिटल एल है, इसको हम कैपिटल एफ पुट कर सकते हैं। ओके, देखिए यहां से ये जो फॉर्मूला है इसको हम और किस फॉर्म में बदल सकते हैं वो भी देख लीजिए। देखिए विद्यार्थियों, y जो कि यंग प्रत्यास्थता गुणांक है, और यंग प्रत्यास्थता गुणांक के स्थान पर हम क्या लिख सकते हैं, देखिए प्रतिबल बट्टे में विकृति पुट किया जा सकता है, प्रतिबल बट्टे में विकृति। और यहां से आप ध्यान देंगे, मैं इसको L से ऊपर नीचे गुणा कर दूं, L से ऊपर नीचे गुणा करूंगा तो ये यहां से क्या हो जाएगा, L square बट्टे में कैपिटल L square, तो यहां पर आ गया विकृति का स्क्वायर। देखो ध्यान देना, मैंने यहां पर क्या किया, इसी फॉर्मूले से L से मैंने ऊपर नीचे गुणा किया, तो L square बट्टे L square को मैंने क्या लिख दिया, विकृति का स्क्वायर। A into L को मैं लिख दूं यहां पर आयतन, क्या लिख दें हाँ मैं, आयतन। तो U बराबर क्या आ जाएगा, ये हम एक विकृति से एक विकृति कैंसिल हो गई, प्रतिबल इंटू विकृति इंटू आयतन। ये वाला फॉर्मूला आपको दिमाग में फिट बैठा लेना है कि किसी स्प्रिंग में या तार में संचित जो प्रत्यास्थ स्थितिज ऊर्जा होती है वो हाफ प्रतिबल इंटू विकृति इंटू आयतन की इक्वल होती है। ओके, इसे हम और किस तरीके से लिख सकते हैं, इसे दूसरी फॉर्म में भी बदला जा सकता है। प्रतिबल के स्थान पर y into विकृति लिख सकते हैं। क्या लिखा जा सकता है, एक बट्टा दो y into विकृति का स्क्वायर, क्योंकि y into विकृति लिख सकते हैं, एक विकृति यहां पड़ी है तो विकृति का स्क्वायर इंटू आयतन इंटू आयतन। और क्या लिख सकते हैं, एक बट्टा दो विकृति की जगह हम लिख सकते हैं प्रतिबल बट्टे में y, प्रतिबल बट्टे में y, तो प्रतिबल का इस स्क्वायर बट्टे में y, क्योंकि विकृति के स्थान पर यह लिख सकते हैं ना, तो प्रतिबल स्क्वायर अपॉन y into आयतन, ये भी इसको पुट कर सकते हैं, लिखा जा सकता है। तो यहां तक आपको ये अच्छे से समझ में आ जाना चाहिए, क्योंकि इन पर आधारित न्यूमेरिकल क्वेश्चन पूछे जाते हैं। मैं अब यहां पर बात करता हूं प्रत्यास्थ ऊर्जा घनत्व की। प्रत्यास्थ ऊर्जा घनत्व, ऊर्जा घनत्व, प्रत्यास्थ ऊर्जा घनत्व को हम स्मॉल you से प्रदर्शित करते हैं। किससे लिखा जाता है, स्मॉल you से पुट करते हैं। ओके, ये स्मॉल you क्या है, प्रत्यास्थ स्थितिज ऊर्जा बट्टे में आयतन। प्रत्यास्थ स्थितिज ऊर्जा को कैपिटल यू से और आयतन को हम पुट करेंगे कैपिटल वी से। ठीक है, then यहां पर क्या मिल जाएगा हमें, ये वाले फॉर्मूले किसमें कन्वर्ट हो जाएंगे, देखिए स्मॉल you बराबर आयतन का भाग लगाएंगे तो एक बट्टा दो प्रतिबल इंटू विकृति, एक ये वाला फॉर्मूला आ गया है हमारे पास में। इसे दूसरी फॉर्म में भी कन्वर्ट कर सकते हैं। इन दोनों की ओर से देखेंगे एक बट्टा दो वाई इंटू विकृति का स्क्वायर, इसे ऐसे भी पुट कर सकते हैं, प्रतिबल का स्क्वायर बट्टे में दो वाई ऐसे भी लिखा जा सकता है। ओके, तो ये हमारे पास में प्रत्यास्थ ऊर्जा घनत्व के भिन्न फॉर्मूले प्राप्त हो गए हैं। अब विद्यार्थियों मैं कुछ न्यूमेरिकल क्वेश्चन आपके सामने ले लेता हूं जो कि यंग प्रत्यास्थता गुणांक पर, हुक के नियम पर आधारित हैं। चलिए कुछ क्वेश्चंस हमारे सामने हैं, एक एक करके इनको देख लेते हैं। सबसे पहले क्वेश्चन देखिए कि एक स्टील की छड़ की रेडियस 9.5 mm है, लंबाई 81 सेंटीमीटर है, एक बल F बराबर 6.2 point two ten the power four newton इसे इसकी लंबाई के अनुदिश खींचता है, तो छड़ में प्रतिबल क्या होगा? तो देखिए जो राशियां हमें दे रखी है उसके अकॉर्डिंग प्रतिबल क्या होता है, प्रतिबल बराबर होता है F upon में A, और F हमें दे रखा है A pi are square हो जाएगा। F की वैल्यू है 6.2 point two into ten the power four pi three point one four, R की जो वैल्यू है वो है 9.5 point five into ten the power minus three का स्क्वायर हो जाएगा। यहां से जब हम कैलकुलेट करेंगे तो हमें प्रतिबल की वैल्यू प्राप्त होने वाली है। ओके, क्वेश्चन को समझना, देखो यहां पर आप क्वेश्चन में देखेंगे कि हमें इसकी लंबाई भी दे रखी है, हालांकि इसका यहां पर कोई यूज नहीं है, कोई उपयोग यहां पर नहीं हो रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगले क्वेश्चन में देखिए हमें क्या दे रखा है कि एक ही पदार्थ के चार तारों पर जिनकी विमाएं नीचे दी गई है, हमें उनके व्यास और लंबाइयां दे रखी है। समान भार लटकाया जाता है, it means इनके ऊपर एक समान बल F काम कर रहा है। किस तार की लंबाई में सबसे अधिक वृद्धि होगी? देखिए लंबाई में जो वृद्धि है उसका फॉर्मूला हमारे पास में क्या है, लंबाई में वृद्धि L बराबर हम क्या लिख सकते हैं, देखिए F upon में A Y capital L, इस तरीके से हम लिख सकते हैं। आप यहाँ पर देखेंगे कि जो एफ है वो कांस्टेंट, एफ और वाई है दोनों में समान है, तो जो एल है वो, वो कैपिट स्मॉल एल है वो इस कैपिटल एल और ए के समानुपाती हो जाएगा। यहां से ये स्मॉल एल है वो कैपिटल एल बट्टे में पाई आर स्क्वायर की समानुपाती होगा। तो यहां से आप देखें, हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं एल बट्टे में पाई डी स्क्वायर, या केवल डी स्क्वायर कह दीजिए। तो एल बट्टे में डी स्क्वायर जिसका मान सबसे ज्यादा होगा उसमें वृद्धि भी सबसे ज्यादा होगी। तो यहां से देखें एल का मान तो 100 और डी का मान है 1, तो 1 का स्क्वायर 1 गुणा 1 आ जाएगा। तो ये तो जैसे मिलीमीटर में सेंटीमीटर में मैं सबको ही सेम ही राशियों में पुट करूंगा, कोई फर्क नहीं पड़ता। तो इसका मान तो आ गया 100, इसका मान कितना आया 100। और जब मैं यहां पर 200 बट्टे में 2 पुट करूंगा तो 200 बट्टे में 2 गुणा 2, तो इसका मान कितना आया 50। फिर 300 गुणा 3 गुणा 3, तो ये आ गया 33.3। फिर ये कितना आ गया 50 बट्टे में पॉइंट पांच गुणा पॉइंट पांच, तो पॉइंट हटाएंगे तो दो जीरो और ऊपर लगा देंगे, तो 5 का भाग एक बार में चला गया, फिर दो बार में 200 आएगा। तो देखिए इसका 100, 50, 33.3 और 200, तो सबसे ज्यादा इस वाले पार्ट में वृद्धि होने वाली है, लंबाई में वृद्धि इस स्थिति में होने वाली है। ओके, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं हम। देखिए क्या दे रखा है हमें अगले क्वेश्चन में। हमें y बराबर एक फॉर्मूला दे रखा है m g L upon में पाई आर स्क्वायर एल। समीकरण में भार एम जी को दुगुना कर देने पर y का मान क्या हो जाएगा। तो विद्यार्थी मैं आपको बता दूं कि यदि आप मैटर चेंज नहीं करते हैं तो y तो कांस्टेंट रहने वाला है, चाहे आप उसकी लंबाई दुगुनी तिगुनी, रेडियस पर कोई फर्क, रेडियस कितनी गुणा कर दें, लंबाई कितनी गुणा कर दें, लेकिन यंग प्रत्यास्थता गुणांक एक पदार्थ का है तो वो चेंज नहीं होने वाला। ओके, तो यंग प्रत्यास्थता गुणांक y का मान वही रहेगा एम जी एल अपॉन में पाई आर स्क्वायर एल के बराबर। यंग प्रत्यास्थता गुणांक y ही रहेगा, यंग प्रत्यास्थता गुणांक के ऊपर कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है। ओके, अब मैं यहां पर बात करता हूं अगले क्वेश्चन की। तो किसी तार को बल कैपिटल एफ द्वारा 0.01 मीटर तक खींचा जाता है तो समान पदार्थ के अन्य तार जिसका व्यास तथा लंबाई पहले वाले की दुगुनी है को समान बल लगाकर खींचने पर इसकी लंबाई में वृद्धि होगी। तो देखिए यंग प्रत्यास्थता गुणांक बराबर हम क्या जानते हैं, एफ अपॉन में ए एल, ये वाला फॉर्मूला होता है, ठीक है। देखो यहां पर रेडियस के फॉर्म में दे रखा है तो हम उसको रेडियस की फॉर्म में कन्वर्ट कर लेंगे। तो व्यास की फॉर्म में दे रखा है तो व्यास के रूप में इसको रूपांतरित कर लेते हैं। तो एफ एल बट्टे में पाई आर स्क्वायर इंटू एल, और इसको मैं क्या लिख सकता हूं, एफ इंटू एल बट्टे में पाई डी स्क्वायर बट्टे में दो का स्क्वायर, तो दो का स्क्वायर ये चार यहां पर आ जाएगा, ये आ गया। दोनों ही स्थितियों में, ये तो पहली स्थिति के अंदर है, ठीक है। दूसरी स्थिति के अंदर क्या हो जाएगा, y बराबर फोर, देखो बल समान है, बल समान है तो F तो उतना ही है, फिर लंबाई पहले वाले की दुगुनी, लंबाई क्या है, पहले वाले की दुगुनी है, टू एल है, फिर पाई व्यास है वो भी पहले वाले का दुगुना है तो टू डी है, दूसरी वाली स्थिति के अंदर लेकर चल रहा हूं मैं, टू डी का स्क्वायर, और लंबाई में जो वृद्धि हुई है वो है एल डैश, वो हमें निकालनी है। Then यहां से क्या आ जाएगा, एल डैश बराबर, ये तो आ गया हमारे पास में आठ एफ इंटू एल बट्टे में आ गया हमारे पास में pi four D square Y, ये आ गया। देखिए यहां से जो वैल्यू है y की उठाकर यहां पर मैं पुट कर देता हूं, यहां पर पुट कर दूं मैं तो फोर एफ एल बट्टे में पाई डी स्क्वायर एल, ये आ गया। तो देखिए यहां से जो कुछ कटपिट रहा है उसे काट पीट दे, पाई से पाई कैंसिल हो गया, एफ से एफ कैंसिल हो गया, एल से एल कैंसिल हो गया, डी स्क्वायर से डी स्क्वायर कैंसिल हो गया। इसके अंदर भाग लगाएंगे तो ये एक बट्टा दो रह जाएगा, क्योंकि चार सोलह दो रह जाएगा केवल एल। तो एल की वैल्यू हमें इस क्वेश्चन में दे रखी है जीरो पॉइंट जीरो एक बट्टे में दो, तो ये आ गया जीरो पॉइंट जीरो जीरो पांच मीटर। ओके, इतनी लंबाई में वृद्धि होगी। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो देखिए कि एक समान अनुप्रस्थ काट क्षेत्रफल तीन गुणा दस की घात माइनस छह मीटर स्क्वायर वाले चार मीटर लंबे तार पर जब बल लगाया जाता है तो उसकी लंबाई में एक मिलीमीटर की वृद्धि होती है। तो हमें अनुप्रस्थ काट क्षेत्रफल ए दे रखा है, लंबाई एल दे रखी है, लंबाई में वृद्धि स्मॉल एल दे रखी है, उसकी लंबाई में इतनी वृद्धि हुई है। तार में संचित ऊर्जा पूछी है। तो देखिए तार में संचित ऊर्जा के हमारे पास में अलग-अलग फॉर्मूले हैं। हम तार में संचित ऊर्जा का फॉर्मूला क्या जानते हैं, एक बट्टा दो प्रतिबल इंटू विकृति इंटू आयतन। लेकिन प्रतिबल इंटू विकृति इंटू आयतन से हम इसको फाइंड आउट नहीं कर सकते।
क्योंकि हमारे पास में प्रतिबल नहीं है, प्रतिबल नहीं है। प्रतिबल में एफ अपॉन में ए होता, क्या होता, एफ अपॉन में ए। तो यहां पर ए तो है, एल भी है, विकृति तो है, विकृति है, अनुप्रस्थ काट क्षेत्रफल है, संचित ऊर्जा पूछी है। यदि वाई दिया हुआ होता तो हम फाइंड आउट कर लेते। विद्यार्थियों इसके साथ में y की वैल्यू भी दो गुणा दस की घात ग्यारह दे रखी है। इसी क्वेश्चन में हम आपको बता दें y का जो मान है वो कितना दे रखा है, दो गुणा दस की घात ग्यारह दे रखा है, क्वेश्चन में दे रखा है, तब तो कहीं दिक्कत ही नहीं है। तब तो क्या हो जाएगा, प्रतिबल के स्थान पर हम क्या पुट कर देंगे, y इंटू विकृति पुट कर देंगे। तो एक बट्टा दो y इंटू विकृति का स्क्वायर इंटू आयतन। तो देखिए क्या आ जाएगा, तो एक बट्टा दो y का मान दो गुणा दस की घात ग्यारह, विकृति डेल्टा एल अपॉन में एल, तो एक मिलीमीटर, तो एक गुणा दस की घात माइनस तीन बट्टे में एल, यह है चार, और इसका स्क्वायर कर देंगे। आयतन क्या हो जाएगा, ए इंटू एल, ए ये रहा तीन गुणा दस की घात माइनस छः, एल लंबाई ये जो कि चार है। यहां से दो से दो कैंसिल हो गया, देखिए चार का स्क्वायर होगा तो एक चार तो कट जाएगा यहां से, चले मैं लिख देता हूं दस की घात ग्यारह, यहां से दस की घात माइनस में छः गुणा तीन गुणा दस की घात माइनस छः गुणा चार, बट्टे में चार गुणा चार आ गया, तो चार से चार कैंसिल हो गया, तीन बट्टा चार आ गया, तीन बट्टा चार, दस की घात माइनस में तो बारह है, प्लस की ग्यारह तो माइनस में हो गई ये एक, तो इसको मैं क्या लिख दूं, जीरो पॉइंट सात पाँच गुणा दस की घात माइनस एक, इसको हम क्या लिखते हैं जीरो पॉइंट जीरो सात पाँच जूल, ये हम पुट कर सकते हैं। तो ये थे कुछ क्वेश्चन जो कि यंग प्रत्यास्थता गुणांक पर आधारित थे। कुछ क्वेश्चंस और भी हैं जो हमारे notes में आपको मिल जाएंगे। अब हम आगे बढ़ते हैं, आयतन प्रत्यास्थता गुणांक की ओर चलते हैं। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं आयतन प्रत्यास्थता गुणांक की। इसे कैपिटल बी से प्रदर्शित करेंगे, बल्क मॉडुलस। देखिए प्रत्यास्थता सीमा में जो अभिलंब प्रतिबल और आयतन विकृति का अनुपात है उसी को ही हम आयतन प्रत्यास्थता गुणांक कहते हैं। यंग प्रत्यास्थता गुणांक में अभिलंब प्रतिबल तथा अनुदैर्ध्य विकृति का अनुपात था। यहां पर अभिलंब प्रतिबल तथा आयतन विकृति का जो अनुपात है इसको हम आयतन प्रत्यास्थता गुणांक कहते हैं। चलिए कैपिटल बी बराबर हम क्या लिख सकते हैं, अभिलंब प्रतिबल, अभिलंब प्रतिबल बट्टे में आयतन विकृति, आयतन विकृति इस तरीके से इसको पुट कर सकते हैं। जैसे हमारे पास में ये मैंने एक वस्तु कंसीडर कर ली है, इसका आयतन है V, आयतन कितना है, प्रारंभिक आयतन है V, और जब इसके ऊपर बाहर से चारों ओर से कोई बल लगता है जिसके कारण से इसके आयतन में कमी आ जाती है, जैसे इसके आयतन में dV की कमी आ गई है या डेल्टा V की कमी आ गई है, तो इसका जो आयतन है वो V minus D V शेष रह जाएगा, V minus D V इसका शेष आयतन होगा। तो देखिए यहां पर बल तो हो जाएगा F, इसका जो क्षेत्रफल है वो A, और आयतन विकृति हो जाएगी dV upon में V, ये माइनस में, क्योंकि जब हम देखिए बल बाहर से लगा रहे हैं तो आयतन में कमी होगी, आयतन में क्या होगी, कमी होगी, ये आयतन में कमी को रिप्रेजेंट कर रहा है। ओके, तो इस तरीके से हम इसको पुट कर सकते हैं। जो F upon में A है, इसको इस स्थिति में आयतन विकृति वाली स्थिति के अंदर इसको हम PB put कर सकते हैं। तो PV upon में dV इसको इस तरीके से भी लिखा जा सकता है विद्यार्थियों। ओके, एक नेगेटिव साइन भी कई जगह पर dV के स्थान पर डेल्टा V भी आपको मिल सकता है, घबराना नहीं है, एक ही बात है। ये आ गया समझ में। अब मैं थोड़ा सा और आगे बढ़ता हूं, बात करता हूं यहां पर संपीड्यता की। संपीड्यता, संपीड्यता को हम कैसे पुट करते हैं, और देखिए ये जो संपीड्यता है वो आयतन प्रत्यास्थता गुणांक के व्युत्क्रम के इक्वल होती है, आयतन प्रत्यास्थता गुणांक के व्युत्क्रम के इक्वल होती है, तो इसको हम इस तरीके से पुट कर देंगे। ओके, पीवी डीवी या डेल्टा वी ऊपर चला जाएगा, ये हमारे पास में आ जाएगा। देखिए इसका जो मात्रक है वो बी के मात्रक के व्युत्क्रम के बराबर, और बी का मात्रक तो न्यूटन प्रति मीटर स्क्वायर होता है, तो इसका मात्रक हो जाएगा मीटर स्क्वायर प्रति न्यूटन, और सीजीएस पद्धति के अंदर भी क्या हो जाएगा, सेंटीमीटर स्क्वायर प्रति डाइन। वीमा भी व्युत्क्रमानुपाती हो जाएगी, व्युत्क्रम के इक्वल हो जाएगी, एम की घात माइनस वन, एल की घात वन, टी की घात दो। क्लियर करके आप निकाल सकते हैं। अब मैं यहां पर बात करूं कि जो आयतन प्रत्यास्थता गुणांक है वो गैसों के लिए दो प्रकार का होता है। आयतन प्रत्यास्थता गुणांक को हम गैसों के लिए कितने भागों में डिवाइड कर सकते हैं, दो भागों में। वैसे जब हम थर्मोडायनेमिक्स पढ़ेंगे तो वहां पर भी इन चीजों को पढ़ने वाले हैं, फिर भी यहां पर देख लेते हैं। एक गैस के लिए होता है समतापी आयतन प्रसार गुणांक, समतापी प्रत्यास्थता गुणांक गैसों के लिए, गैसों के लिए आयतन प्रत्यास्थता गुणांक, आयतन प्रत्यास्थता गुणांक। तो गैसों के लिए दो प्रकार का होगा। कितने प्रकार का होगा? दो प्रकार का होगा। कौन कौन से प्रकार हैं? पहला जो प्रकार है वह है समतापी प्रत्यास्थता गुणांक, समतापी प्रत्यास्थता गुणांक, और इसको हम ई थीटा से पुट करेंगे। किससे लिखा जाएगा? ई थीटा से। दूसरा है वो है रुदोष्म, रुदोष्म प्रत्यास्थता, रुदोष्म प्रत्यास्थता गुणांक, और इसको हम ई फाई से पुट करेंगे। देखिए लिखने का तरीका अलग अलग है, इसको हम ई फाई से पुट करेंगे। समझ लेते हैं दोनों को ही। समतापी प्रत्यास्थता गुणांक क्या है और रुदोष्म प्रत्यास्थता गुणांक क्या है, दोनों में क्या संबंध है, ये भी हम यहां पर देख लेंगे। चलिए सबसे पहले मैं बात करता हूं ई थीटा समतापी प्रत्यास्थता गुणांक। देखिए समतापी अवस्था में, समतापी स्थिति में पीवी है वो कांस्टेंट होता है। क्या होता है? कांस्टेंट। बॉयल के नियम से मैंने यहां पर इसको पुट किया है, पीवी बराबर क्या होता है? कांस्टेंट होता है। ओके, तो मैं इसको डिफ्रेंशिएट कर दूं तो P dV plus V dP बराबर क्या आ जाएगा? जीरो आ जाएगा। बराबर क्या आ गया? जीरो आ गया। देखो इसको मैं क्या लिख दूं, वी डीपी माइनस में गया तो माइनस में हो गया। इसको मैं लिख देता हूं वी डी पी बट्टे में डीवी बराबर आ गया ये पी के, और देखो डीपी तो ये तो आ गया हमारे पास में डीपी। तो चलिए मैं इसको ऐसे लिख देता हूं कि ये जो है, ये वाली जो वैल्यू है ये तो है प्रतिबल, ये तो क्या है प्रतिबल, और ये क्या है डीवी अपॉन we, ये है विकृति। तो प्रतिबल बट्टे में जो विकृति है वो पी के बराबर आ रही है, यही है ई थीटा, यही क्या है ई थीटा। देखो ई थीटा को मैंने एक लाइन में ही पुट कर दिया, इसको समझने का प्रयास करें। इसको बराबर के इस तरफ ले गया मैं और डीवी का भाग लगा दिया, तो ये आया, तो इधर तो पी बच गया। अब ये जो V D P upon D V है वो प्रतिबल बट्टे में विकृति है, और ये यहां पर इस स्थिति में जो प्रतिबल बट्टे में विकृति है इसको हम क्या कह रहे हैं, समतापी प्रत्यास्थता गुणांक, क्योंकि प्रतिबल बट्टा विकृति तो प्रत्यास्थता गुणांक ही होता है। यहां पर समतापी प्रत्यास्थता गुणांक होगा, ई थीटा से पुट करेंगे जिसकी वैल्यू किसके इक्वल है, दाब के तुल्य है, P के इक्वल है। ये आपको समझ में आ जानी चाहिए। अब मैं यहां पर बात करता हूं रुद्धोष्म प्रत्यास्थता गुणांक ई फाई, रुद्धोष्म प्रत्यास्थता गुणांक, जिसको हम ई फाई से पुट कर रहे हैं, रुद्धोष्म अवस्था समीकरण, रुद्धोष्म अवस्था समीकरण, रुद्धोष्म अवस्था समीकरण पी वी की घात गामा बराबर क्या होता है, कांस्टेंट होता है। पी वी की घात गामा बराबर क्या होता है, ये जो गामा है उसको हम रुद्धोष्म निष्पत्ति कहते हैं, C P upon C V के इक्वल होता है। तो क्या हो जाएगा अवकलन करने पर, अवकलन में क्या हो जाएगा पी, इसका क्या हो जाएगा गामा पहले वी की घात gamma minus one D V, फिर प्लस में वी की घात गामा एच डी पी का करेंगे तो D P equal to zero. इसको हम वी की घात गामा माइनस वन से पूरी को ही गुणा कर देते तो गामा पी डी वी प्लस क्या आ गया वी डी पी बराबर जीरो। ये आ चुका है हमारे पास में। देखिए हमें क्या चाहिए, वी डी पी, इसको बराबर की उस तरफ ले जाएंगे, ये, ये हमारे पास में ये रह गया गामा पी बराबर माइनस में V D P upon D V, और यही क्या है, यही तो है प्रतिबल बटे में विकृति, प्रतिबल बटे में विकृति यही है, ओके। और यही क्या है, ई फाई है, तो ई फाई क्या है, ई फाई है गामा पी, और ई थीटा क्या था, पी, ओके। इन्हें आप देख लीजिए, समझ लीजिए, इजी है दोनों ही, वैसे कहीं कोई दिक्कत नहीं है। तो यदि मैं ई फाई रुद्धोष्म प्रत्यास्थता गुणांक और समतापी प्रत्यास्थता गुणांक का अनुपात यहां पर आपके सामने रखूं तो ये गामा के इक्वल आ जाएगा, जो कि सीपी अपॉन सीवी के इक्वल आएगा। गामा है वो सदैव एक से बड़ा होता है, then ई जो फाई है वो ई थीटा से सदैव बड़ा होगा, सदैव बड़ा होगा। ये रिलेशन भी आप ध्यान में रखें, आगे चलकर यूज में भी आने वाला है। ये है स्थिर दाब पर मोलर विशिष्ट ऊष्मा, यह है स्थिर आयतन पर मोलर विशिष्ट ऊष्मा, इसको हम रुद्धोष्म निष्पत्ति कहते हैं, जो कि सीपी अपॉन सीवी के इक्वल होती है। क्लियर? आगे वाले ऊष्मागतिकी की थर्मोडायनेमिक्स में हम इनको पढ़ लेंगे, जान मिलेंगे। अब मैं बात करता हूं अगला जो प्रत्यास्थता गुणांक है, अपरूपण प्रत्यास्थता गुणांक की।
अपरूपण प्रत्यास्थता गुणांक, इसको हम दृढ़ता गुणांक भी कहते हैं। नीटा से उसको हम पुट करेंगे। इजी है, कहीं कोई दिक्कत नहीं है विद्यार्थियों। चलिए देख लीजिए एक बार, इनको मैं साफ कर देता हूं यहां से। देखिए अगला जो हमारा टॉपिक है वो है दृढ़ता गुणांक। इसको हम अपरूपण गुणांक भी कहते हैं। अपरूपण गुणांक, इसे रिजिडिटी नीटा से पुट करते हैं। किससे लिखेंगे? नीटा से लिखा जाएगा। आसान है वैसे। देखिए हम प्रत्यास्थता गुणांक को प्रतिबल तथा विकृति के अनुपात के रूप में परिभाषित करते हैं। यहां पर जो प्रत्यास्थता गुणांक है इसको हम अपरूपण प्रत्यास्थता गुणांक कहते हैं। अपरूपण प्रतिबल तथा अपरूपण विकृति के अनुपात के बराबर होता है। अपरूपण विकृति तथा अपरूपण सॉरी अपरूपण प्रतिबल तथा अपरूपण विकृति के अनुपात को हम क्या कहेंगे? अपरूपण गुणांक, अपरूपण प्रत्यास्थता गुणांक, दृढ़ता गुणांक नीटा बराबर क्या हो जाएगा? अपरूपण प्रतिबल। अपरूपण प्रतिबल को हम एफ अपॉन ए से बट्टे में हो जाएगी अपरूपण विकृति। ये सब कुछ प्रत्यास्थता सीमा में ही लागू होंगे। अपरूपण विकृति को हम फाई से पुट कर देंगे। देखिए एक डायग्राम से इसको समझें। मैं यहां पर ले लेता हूं एक घन। ये हमने क्या ले लिया, यहां पर एक घन ले लिया और इसके इस पृष्ठ के ऊपर हम कैपिटल एफ बल लगा रहे हैं, जिसके कारण से इसकी जो ऊपर वाला जो फलक है, ऊपरी जो फलक है वो क्या हो जाता है, अपनी जगह से थोड़ा सा विस्थापित हो जाता है। इस तरीके से थोड़ा सा क्या हो जाएगा, विस्थापित हो जाएगा। तो ये जो एंगल है ये है फाई। ये एंगल क्या है, फाई। ओके, ये वाली जो भुजा है इसको हम एल ले लेते हैं। यहां से जो विस्थापन यहां पर हुआ है इसको हम अक्ष ले लेते हैं। तो ये जो फाई है फाई बराबर इसको टेन थीटा लिख सकते हैं, टेन, टेन फाई लिख सकते हैं, या इसको हम टेन फाई बराबर, क्योंकि फाई अल्प कोण है, छोटा कोण है, तो फाई बराबर लगभग टेन फाई लिखा जा सकता है, और टेन फाई बराबर लंब बट्टे में आधार यहाँ से अक्ष अपॉन में एल आ जाएगा, अक्ष अपॉन में एल। ये है अपरूपण विकृति, इसी को हम क्या कहते हैं, अपरूपण विकृति कहा जाता है। ओके, ये वाला जो फलक आप देख रहे हैं, ऊपरी जो फलक आप देख रहे हैं, इसका क्षेत्रफल है ए, इस पर बल लगाया जा रहा है एफ। तो यहाँ पर अपरूपण जो प्रतिबल होता है, जो फ-, फलक आगे की ओर बढ़ रहा है, उस फलक का क्षेत्रफल और उस पर लगने वाला बल, इन दोनों से रिप्रेजेंट करेंगे हम। तो एफ बट्टे में ए और फाई के स्थान पर हम लिख सकते हैं अक्स बट्टे में एल। तो ये हमारे पास में जाएगा एफ इंटू एल बट्टे में ए इंटू अक्स, ये आ जाएगा अपरूपण गुणांक। और ये जो, अ, अपरूपण प्रतिबल होता है, अपरूपण विकृति होती केवल ठोसों में ही होती है, तो अपरूपण प्रत्यास्थता गुणांक केवल ठोसों पर लागू होगा। केवल किस पर लागू होगा? ठोसों पर लागू होगा। वैसे डायग्राम से इजी वे में आपको समझ में आ गया होगा, कहीं कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। ओके, अब हम थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं, इन सब पर आधारित न्यूमेरिकल क्वेश्चंस ले लेते हैं। चलिए, कुछ क्वेश्चंस हमारे सामने हैं, एक एक करके इनको सॉल्व कर लेते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन देखिए कि किसी महासागर की गहराई लगभग दो सौ, सॉरी, 2700 मीटर है, जल की संपीड्यता 45.4 गुणा की घात माइनस ग्यारह प्रति पास्कल है तथा इसका घनत्व दस की घात तीन किलोग्राम पर मीटर क्यूब है, तो महासागर की तली पर जल का संपीड़न का अंश क्या होगा? डेल्टा वी अपॉन वी पूछा है। देखिए, हमें इस क्वेश्चन में ये संपीड्यता दे रखी है। संपीड्यता को हम कैसे पुट करते हैं, जो कि किसके बराबर होती है, delta P upon delta V upon V के इक्वल होती है। तो यहां से हम क्या पुट कर दें, डेल्टा वी अपॉन वी हमें फाइंड आउट करना है, के डेल्टा पी के इक्वल होगा। ये जो डेल्टा वी अपॉन वी बराबर के इंटू डेल्टा पी, ये, अ, दाब में जो परिवर्तन है वो रो जी एच हो जाएगा, क्योंकि जैसे ही हम गहराई में चलेंगे तो, अ, गहराई के साथ में दाब में परिवर्तन होगा, दाब में रो जी एच की वृद्धि हो जाएगी। वैसे हम तरल में, अ, तरल की एच गहराई पर दाब का फॉर्मूला नेक्स्ट चैप्टर में पढ़ेंगे। मैं आपको बता दूं कि दाब को हम जब एच गहराई में, जल की एच गहराई में चले जाएंगे तो दाब का फॉर्मूला हो जाएगा, दाब में जो परिवर्तन है वो रो जी एच के इक्वल होगा। तो ये रो जी एच हो गया। के की जो वैल्यू है वो कितनी है, पैंतालीस पॉइंट चार गुणा दस की घात माइनस ग्यारह। रो का मान हमें इस क्वेश्चन में दे रखा है दस की घात तीन, जी का मान दस, एच का मान हमें दे रखा है सत्ताईस सौ। तो यहां से आ गया पैंतालीस पॉइंट चार गुणा, मैं ये सत्ताईस लिख देता हूं, दस की घात तीन यहां हो गई, तीन यहां हो गई, छह हो गई, तो दस की घात माइनस पांच रह गया, दस की घात माइनस पांच। तो यहां से इसको सत्ताईस को चार से गुणा करेंगे एक सौ आठ, दस हासिल की होगी, सत्ताईस को पांच से गुणा करेंगे एक सौ पैंतीस, एक सौ पैंतीस और दस हो गए एक सौ पैंतालीस, चौदह हासिल का हो गया एक सौ आठ, एक सौ आठ और चौदह हो गए एक सौ बाईस, और एक संख्या पहले पॉइंट पुट कर देंगे, ठीक है, गुणा दस की घात माइनस पाँच। तो इसको मैं क्या पुट कर दूं, जीरो पॉइंट जीरो एक दो दो पाँच आठ, ये इसका आंसर हो जाएगा विद्यार्थियों। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। एक गोलाकार गेंद पर जब सौ एटीएम का दाब लगाया जाता है।